अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं बिल्कुल ठीक-ठाक खैरियत से। अच्छा जी, इधर जी niyaz बन रही है 22 rajab के kundon ki niyaz। ठीक है जी, और ये niyaz जो है ना कोई बचपन से मैं देखती आ रही हूँ, हमारे घर में बन रही है। पहले जो है वो नानी अम्मा के घर में बना करती थी और बहुत बड़े पैमाने पे बना करती थी और सब जो है इनवाइटेड होते थे, अपनी फैमिली वाले भी, बाहर वाले भी। और उसको बनाने के लिए भी जो है ना वो रात काफ़ी देर तक जो है वो पूड़ियाँ वगैरह बनती रहती थी और टिक्कियाँ बनती रहती थी और इस तरह जो है ना खीर वगैरह। अच्छा फिर उसके बाद अम्मा ने बनाना स्टार्ट कर दी ये niyaz। अच्छा जी, तो मैं बता रही थी कि मैंने खीर जो है वो रखी हुई थी बनने के लिए एक तरफ और दूसरी तरफ चने बॉईल करने के लिए रखे हुए थे और उसके साथ जो है वो मैंने आटा भी गूँदना था टिक्कियों के लिए। तो जी सवा किलो मैदा था, उसके अंदर मैंने एक कप भर के जो है ना डाल दी है सूजी और खोपरे का जो वो होता है ना बुरादा सा वो डाल दिया है। उसके बाद इसके अंदर डाल दिया है तिल डाले हैं, ठीक है, और पिसी हुई चीनी डाली है, थोड़ा सा नमक डाला है और देसी घी डाला है। अ, अच्छा ठीक है जी, मेरे पास कुछ इतना ही देसी घी रखा हुआ था, लेकिन इसमें एक कप अगर और देसी घी जाता तो ज़्यादा ख़स्ता किस्म की बन जाते हैं, लेकिन बस मेरे पास देसी घी इतना ही था। अच्छा इसको ना फिर अच्छे से मिक्स कर लेना है ऑयल के साथ और इस तरह जब आटा ऐसे मिक्स होने लग जाए ना, इकट्ठा होने लग जाए, तो फिर इसके अंदर दूध डाल के उसको जो है ना अच्छे से गूंद लेना है। अच्छा मैंने जब चीनी पीसी थी ना तो इलायची भी मैंने उसी के अंदर ही डाल के पीस ली थी और थोड़ी-सी मैंने वो चीनी इलायची वाली डाल दी थी खीर में और बाकी मैंने इसमें आटे में डाल के जो है ना गूंद लिया है। तो इलायची जो है ना वो मस्ट है, लाज़मी डालिएगा। इलायची पाउडर हो तो ज़्यादा अच्छा है। अच्छा उसके बाद इसको जो है ना वो गूंद लेना है अच्छे से ठीक से और फिर इसको मैंने तकरीबन भी ना एक से डेढ़ घंटे के लिए रेस्ट दिया था आटे को। और अब जो है ना इसके बड़े-बड़े से ना पेड़े बना लेने हैं और पेड़े बना के फिर इसको बेलते हैं और टिक्कियों की शेप देते हैं। और बस जी हाँ, अल्लाह पाक जो है वो मंज़ूर करें, कबूल करें हमारी जो ये नज़र niyaz हमने दी है 22 rajab के kundon की। और वैसे भी जो है नज़र niyaz दिलाते रहना चाहिए, बहुत अच्छा होता है। और इस तरह जो खाना है बनाना और खिलाना सबको, ये वैसे भी बहुत अच्छा होता है हमारे लिए। तो बस ठीक है जी, वैसे तो kundon की जो niyaz है उसमें इस तरह होता है कि चौदह पूड़ियाँ बनाई जाती हैं, सवा किलो आटा या मैदा लेकर उसकी। लेकिन उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने अपने से मतलब इस तरह चीज़ें बना ली, खीर बना ली साथ में और चने बना लिए और कोई खाना भी साथ में बना लेता है। तो इसमें कोई वो नहीं है, अच्छी बात है। आप जितना अच्छा बनाएं और जितना लोगों को खिला सकते हैं, जितनी अल्लाह ने हमें तौफ़ीक दी हो, हम कर सकते हों, उतना कर लेना चाहिए।
तो बस जी आ, मैं भी पूड़ियाँ बना रही थी, पूड़ियाँ नहीं ये टिक्कियाँ वगैरह बना रही थी और साथ में खीर थी, साथ में चने थे और शीरमाल वगैरह जो है वो उसका ऑर्डर दे दिया था। तो वो मैंने कहा मैं रेडीमेड बने बनाए जो है ना मंगवा लूँगी। तो मर्ज़ी होती है जी शीरमाल हो जाए या फिर आप खाना कर लें साथ में, तो बस ठीक है, अच्छा है जितनी <laughs> niyaz देंगे उतना ही हमारे अपने लिए अच्छा होता है। बस अल्लाह जो है वो कबूल करें और भी जिस जिसने niyaz की है सबकी अल्लाह कबूल फ़रमाए। अच्छा जी, चने जो है वो बॉयल कर लिए थे और इसमें इमली का रस डाल दिया था और इमली का रस डालते हुए मुझे बिल्कुल भी याद नहीं रहा और मैं वीडियो नहीं बना सकी। उसके बाद प्याज डाल दिए हैं, टमाटर डाल दिए हैं और ये चाट मसाला डाल दिया है, हरी मिर्ची काट के डाल दी है। और ना कोई इतने मज़े के ये बनते हैं चने, ये मेरी अम्मा की <laughs> रेसिपी है और अम्मा इस तरह से हमेशा चने बनाती हैं और बड़े ही मज़े के ये चने जो है ना लगते हैं टिक्कियों के साथ, पूड़ियों के साथ। और बस जी एंड में इसमें लगाना है तड़का और तड़के में सिर्फ ज़ीरा डाला है ऑयल के अंदर और इस तरह गोल वाली जो साबुत मिर्चें हैं ये डाल दी हैं। तो बस ये इसके साथ जो है मिक्स कर देंगे, थोड़ी सी देर के लिए इसको पकने के लिए रखेंगे और फिर जो है हमारे चने रेडी हैं। तो बस मैं ये फाइनल दिखा रही थी सारा कुछ जो भी रेडी किया था और चने कुछ इस तरह से लग रहे हैं और बड़े मज़े के, बड़े जूसी जूसी से चने बनते हैं और बहुत मज़े के लगते हैं। तो ठीक है जी, ये थी मेरी niyaz की छोटी सी मैंने वीडियो जो छोटे छोटे क्लिप्स थे बस उनको जो है वो एडिट किया और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ठीक है जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।